जय खारत मता की जय खारत मता की जय खारत मता की जए साथ्यों आपका ये होसला आपका शावर्य और माभारती के मान सम्मान की रक्षा के लिए आपका समर्पन और तुलनिया है आपकी जिवरता भी दुनिया में किसी से भी कम नहीं है जिन कठीन परिस्थितियों में जिस उन्चाई पर आप मा भारती की धाल बन करके उसकी रक्षा करते हैं उसकी सेवा करते हैं उसका मुखाबला पूरे विश्व में कोई नहीं कर सकता है आपका साहस उस उन्चाई से भी उन्चा है जहां आप तैनाथ है आपका अंडिश्चा है उस गार्टी से भी सक्त है जिसको रोज आप उपने कदों से नापते हैं आपकी भुजाएं उन्चट्टानों जैसी मजबूत है जो आपके इर्दगिर्द खड़ी है आपकी इच्छाशक्ती आज पास के परवतों जितनी अटल है आज आपके बीच आकर मैं इसे महसूस कर रहा हूँ साथशाथ अपनी आँखों से इसे देख रहा हूँ साथियों जब देश के रख्षा आपके हाथों में हैं आपके मजबूत इरादों में हैं तो एक अटूट विश्वास है जर मुझे नहीं पूरे देश को अटूट विश्वास है और देश निश्चिन्द भी है आप जब सरहद पर डटे हैं तो यही बात प्रतेख देश वासी को देश के लिए दिन रात काम करने के लिए प्रेवित करती है आत्म निर भर भारत का संकल्प आप लोगों के कारण आपके त्याग परिदान पुर्साथ के कारण और मजबुद होता है और अभी जो आपने और आपके साथियों ने बीरता दिखाई है उसने पूरी दुनिया में ये संदेश दिया है कि भारत की ताकत क्या है और मैं मेरे सामने महिला फोजियों को भी देख रहा हूँ युद्ध के मैदान में सीमा पर ये दर्श अपने आपको प्रेणा देता है साथियों राष्ट कवी रामधारी सी दिनकर्जी ने लिखा था जिनके सिहनाद से सहमी धर्ती रही अभी धर्ती रही अभी तक डोल कलम आज उनकी जैवोर कलम आज उनकी जैवोर तो मैं आज अपनी बाणी से आपकी जैवोलता हूँ आपका अभिननन करता हूँ मैं गलवान गहाटी में शहीद हुए अपने वीर जवानों को भी पुनह स्रद्धाजली अर्पित करता हूँ इनमें पूरत से पस्चिन से उत्तर से दक्षिन से देश के हर कोने के बीर अपना शौरिय दिखाते थे उनके पराकरम उनके सीहनात से धर्ती अब भी उनका जैकारा कर रही है आज हर देश वाजी का सीर आपके सामने अपने देश के वीज सैनिकों के सामने आदर पुर्वक नतमस्तक होकर के नमन खरता है आज हर भार्थिय की चाती आपकी वीरता और पराकरम से फुली हुई है साथियों सिंदू के आशिरवाद से ये धर्ती पुन्य हुई है बीर सपुतों के शवर्य और पराकरम की गाताओं को ये धर्ती अपने आप में समेटे हुई है लेख लग्दाव से लेकर करगील और सियाचिन तक रेजांगला की परफिली चोटियां से लेकर गलवान गाटी के ठंडे पानी की धारा तक हर जोटी हर पहाड हर जर्रा जर्रा हर कंगड पत्थर भारतिय साइनिकों के पराकरम की गवाही देते हैं 14 कोर की जावाजी के किस्से तो हर तरफ है तुरिया ने आपका अदम में साहत देखा है जाना है आपकी शौर्य गाथाएं गर गर में गुंज रही है और भारत माता के दुश्मनों ने आपकी फायर आपकी फायर वो ही देखी है और आपकी फ्यूरी भी साथियों लद्दा का तो यह पूरा हिस्सा यह भारत का मस्तक है एक सो तीस करोर भारतियों के मान सम्मान का प्रतीक है यह भूमी भारत के लिए सर्वस्वत्याग करने के लिए हमेशां तयार रहने वाले राष्ट भक्तों की धर्ती है इस धर्ती ने कुशत बगुला रिन पोच्छे जैसे महान राष्ट भक्त देश को दिये है यह रिन पोच्छे के ही उनी के फैरंट जिनोंने दुश्बन के नाबाग इरादों में स्थानिया लोगों को लामबंद किया रिन पोच्छे के गुवाई में यहां अलगाओ पैदा करने की हर साजीस को लद्दाग के राष्ट भक्त जनता ने नाकाम किया यह रिनी के प्रेरक प्रयासों का परणाम था कि देश को भारतिय सेना को लद्दाग स्काउट नाम से इन्फंट्री रेजिमेंट बनाने का प्रेरना मिली आज लद्दा के लोग हर्सदर पर चाए वो सेना हो या सामान्य नागरिक के कर्तत्य हो राश को ससक्त करने के लिए अद्भूत योगलान दे रहे हैं साथियों हमारी यहां तहां जाता है खडगेन आक्रम्या बंजीत हा खडगेन आक्रम्या बुन्जीत हा वीर भोग्या वसुंद्रा यानी वीर अपने सस्त्र की ताकत से ही धर्ती की मात्र भूमी की रक्षा करते हैं यह धर्ती वीर भोग्या है वीरों के लिए हैं इसकी रक्षा सुरक्षा को हमारा समर्थ और सामर्थ हमारा संकल्प हिमाले जितना ही ऊंचा है यह समर्थ और यह संकल्प में इस समय आपकी आँखों में मैं देख सकता हूँ आपके चहरों पर यह साब साब नजर आता है आप उसी धर्ती के वीर है जिसने हजारों वर्सों से अनेतों आकरांताओं के हम लोग को अत्याचारों का मुह तोड़ जमाब दिया है हम और यह हमारी पहचान है हम वो लोग है जो बांसुरी धारी कृष्ण की पूजा करते हैं तो हम वही लोग हैं जो सुदर्सन चक्रधारी कृष्ण को व्यादर्श्मान करके चलते हैं इसी प्रेंड़ा से हर आकर्मन के बाद भारत और ससक्तव करूब रहा है साथियों रास्त की दुनिया की मानवता की प्रगति के लिए शांति और मित्रता हर कोई स्विकार करता है हर कोई मानता है बहुत जरूरी है लेकिन हम ये भी जानते हैं कि शांति निर्वल कभी नहीं ला सकता कमजोर शांति की पहल नहीं कर सकता वीरता ही शांति की पुर्वशर्ट होती है भारत आज अगर अपनी ताकत बढ़ा रहा है तो उसके पीछे का लक्षा मानव कल्याण ही है भारत आज आदुनिक अस्त्रत सस्त्र का निर्मार कर रहा है दुनिया के आदुनिक से आदुनिक तक्नीक भारत की सेना के लिए ला रहे हैं तो उसके पीछे की भावना भी यही है भारत अगर आदुनिक इंफास्त्रत का निर्मार तेजी से कर रहा है तो उसके पीछे का संदेज भी यही है विश्व उत्र को अगर हम याद करें विश्व उत्र हो या पिर शांती की बाद जब भी ज़रुक पड़ी है विश्व ने हमारे वीरों का प्राक्रम भी देखा है और विश्व सांती के उनके प्रयासों को मैसूस भी किया है हमने हमेशा मानव तक इंसान युक की हुमेनिती की रक्षा और सुरक्षा के लिए काम किया है जीवन खपाया है आप सभी भारत के इसी लक्ष को भारत की इसी परंपरा को भारत की मही महान संस्कृति को स्थापिक करने वाले अगवा लीडर हो साथियों महान संत तिर्वल्लुवर्जी ने सैंक्लो वश्ट कुर्व कहा था मारा मानं मांड़ वड़ी चेलव तेकुं येना नानगे येमं पड़ाई कह यानि शौरिय सम्मान मर्यादापुन व्यहवार की परंपरा और विश्वसनियता ये चार गुव किसी भी देश की सेना का प्रतिविंग होते हैं भारत की सेना ये हमेशा से इसी मार्ग पर चली है साथियों विस्तारबाद का यूग समयत हो चुका है ये यूग विकासवाद का है तेजी से पदलते हुए समय में विकासवाद ही प्रासंगिक है विकासवाद के लिए ही आउसर है और विकासवाद ही बविश्य का आधार भी है बीती शतारदियों ने विस्तारबाद ने ही मानवता का सबसे ज़्यादा ही त्या मानवता को विनाज करने का प्रास किया विस्तारबाद की जीत जब किसी पर सवार हो हुए है उसने हमेशा विश्व शांति के सामने खत्रा पैदा किया और साथ्यों ये न भुले इत्यास गवा है कि ऐसी ताकतें मिद गई हैं या मुड़ने के लिए मजबूर हो गई है विश्व का हमेशा यही अनुभाव रहा है और इसी अनुभाव के आधार पर अब इस बार फिर से पूरे विश्व ने विस्तार वाद के खिलाब मन बना लिया है आज विश्व विकास वाद को समर्पीत है और विकास की खुली स्पर्धा का स्वागत कर रहा है साथियों जब जब मैं राष्ट रक्षा से जुड़े किसी निल्डे के बारे में सोचता हूँ तो मैं सबसे पहले दो माताओं का स्मरण करता हूँ जब भी मैं राष्ट रक्षा के विशे में सोचता हूँ तो मैं सबसे पहले दो माताओं का स्मरण करता हूँ पहली हम सभी की भारत माता जब मैं दो माताओं का स्मरण करता हूँ पहली हम सभी की भारत माता और दूसरी बेवीर माताओं दूसरी बेवीर माताओं जिनोंने आप जैसे प्रमाक पराक्रमी योजदाओं को जन्म दिया है मैं उन दो माताओं का स्मरण करता हूँ मेरे नेरे की कसोडी यही है इसी कसोडी पर चलते हुए आपके सम्मान आपके परिवार के सम्मान और भारत माता की सुरक्षा को देश सर्वोच चप्रात्विक्ता देता है सेनाओं के लिए आदुनिक अतियार हो या आपके लिए जरूरी साजो सामान इन सभी पर हम बहुत ध्यान देते रहे हैं अब देश में बॉर्डर इंफ्रस्ट्रेक्टर पर खर्च करीब करीब तीन गुनात कर दिया गया है इससे बॉर्डर एरिया डेवलप्मेंट और सीमा पर सडके पूल बनाने का काम भी बहुत तेजी से हुआ है इसका एक बहुत बड़ा लाग ये भी हुआ है कि अब आग कि तक सामान भी कम समय में पहुंचता है साथियों सेनाओं में बहतर समनवय के लिए लंबे समय से जिसकी आशा थी वो चीफ अब डिफेंस स्टाप के पत का गठन करने की बात हो या फिर नेशनल वार मेमोरियल का निर्वान वन रैंक वन पेंशन का फैसला हो या फिर आपके परिवार की देखरे से लेकर सिख्षा तक की शही व्यवस्ता के लिए लगातार काम देश आज हर स्तर पर अपनी सेनाओं और सैनिकों को मजबूत कर रहा है साथियों भगवान गौतम बुन्त ने कहा है साहस का सम्मंध प्रतिवध्यता से हैं कन्विक्षन से हैं साहस करुणा है साहस कमपेशन है साहस वो है जो हमें निर्भीक और अडिक होकर सत्त के में प्रक्ष में खड़े होना सिखाएं साहस वो है जो हमें सही को सही कहने और करने की उर्जा देता है साथियों देश के वीर सपुतों ने गलवान गाटी में जो अदम्या साहस दिखाया वो पराक्रम की पराकास्टा है देश को आप पर गर्व है आप पर नाज है आपके साथ ही हमारे आइटी बीपी के जमान हो बीएसेट के साथी हो हमारे बियारों और दूसरे संग्षणों के जमान हो मुश्किन हालात में काम कर रहे हैं इंजीनियर हो समीक हो आप सभी अदभूत काम कर रहे हैं हर कोई कंदे से कंधा मिलाकर माभारती की रक्षा के लिए माभारती की सेवा में समर्पित है आज आप सभी की महनत से देश अनेक आपदाओं से एक सांथ और पूरी दड़ता से लड़ रहा है आप सभी से प्रेणा लेते हुए हम मिलकर हर पर हर चुनोती पर मुश्किल से मुश्किल चुनोती पर विजय प्राप्त करते रहे हैं विजय प्राप्त करते रहेंगे जिस भारत के सामने और हम समने जिस भारत के सपने को लेकर और विशेश रुप से आप सम शरहत पर देश की रक्षा कर रहे हैं हम उस सपने का भारत बनाने के लिए आपके सपनों का भारत बनाने के लिए 130 करोर देश्वासी भी पीछे नहीं रहेंगे यह मैं आज आपको विश्वात दिलाने आया हूँ हम एक ससत्र और आत्मंदिर भर भारत बनाएंगे बना करके ही रहेंगे और आप से प्रेणा जम मिलती हैं तो आत्मंदिर भर भारत का संकल पर भी और ताकत पर हो जाता है मैं फिर एक मार आप सभी का रवे से बहुत पर अभिनदर करता हूं मेरे साथ पूरी ताकत से बोलिए भारत माता की भारत माता की बंदे बंदे बंदे